इसे Rotary Cutter कहते हैं। इसका काम किसी भी प्रकार के फैब्रिक या पेपर को काटने के लिए किया जाता है। ये पीछे का हिस्सा हैंडल होता है और ये जो आगे का हिस्सा है इसे ब्लेड कहते हैं, जो राउंड शेप में होता है। इसको यूज करने के लिए इस हैंडल के हिस्से को नीचे की तरफ खींचना होता है, फिर इसका ब्लेड वाला हिस्सा ऊपर चला जाता है। इसके बाद इसे इस तरह किसी भी फैब्रिक या पेपर पर ऐसे चलाना है। ये पीछे के नॉब से ब्लेड की मूवमेंट को टाइट या लूज कर सकते हैं।